ओ द्रुविल अंकल आईए ना प्लीज आईए कैसे हो आने बिटा पर्स क्लास अंकल कहा है तुमारे डाड डाड रेडी हो रहे हैं पारस धाम जाने के लिए लो आगए डाड आगए तुम द्रुविल मनन भाई पर्यूशन परवका फर्स डे है साथ साथ चलते हैं पारस धाम हाँ इस साल भक्ती भाव से पर्यूशन मना ले अगले साल शायद मैं रहू न रहू सुना है आने तुम और तुमारे कमिटी मेंबर्स ने पर्यूशन परवके लिए क्रैंड और्गनाईज किया है हाँ अंकल आपने और डैड ने कभी अपने जमाने में नहीं मनाये होंगे ऐसी तयारी किये है हमने और वो भी विदिन 15 डेज विदिन 15 डेज हाँ अंकल डैड ने मुझे 15 डेज अगो याद दिलाया था कि पर्यूशन परव आ रहे हैं तो पारसधाम में तयारी कर लो और देखो मैं और मेरी कमिटी के सारे मेंबर्स ने मिलकर सब कुछ रेडी कर लिया बताओ आने कैसा योजन किया है नो अंकल या नहीं पारसधाम चलते हैं आप अपनी आखों से देख लेना सपराइस हो जाओगे क्या बात है मनन भाई अमारे बच्चे तो हमसे भी आगी निकल गए लेट्स को बेटा देखा डैड कितना ब्यूटिफुल लग रहा है हमारा पारसधाम देखो अंकल ब्लड डोनेशन, ओपरेटिंग रोबोट शाबाश बेटा डैड वहाँ देखिये और डैड यहाँ आए यह है मंत्र जोन यहाँ पर LED लाइट से नमस्कार मंत्र हाइलाइट हो रहा है इसे देख देख कर यहाँ बेटे बेटे जिसे मंत्र चांटिंग करनी हो तो वे कर सकते हैं और हाँ, डिफरेंट डिफरेंट कलर्स की मालाएं भी रखी है यहाँ पर वेरी गुड आने, पर यह तो बताओ आज के प्रवचन का सबजेट कौन सा सिलेट किया है प्रवचन? Means what अंकल? यह क्या कह रहे हो आने? तुम्हें नहीं मालूम, प्रवचन क्या होता है? नो डैड, वाट इस प्रवचन? आने, बेटा यह सब तो ठीक है पर प्रवचन का आयोजन नहीं किया प्रतिक्रमन आराधना की कोई अरेंजमेंट नहीं की तुम्हें इतना भी नहीं पता कि प्रवचन में संत-संतीजी को आमंत्रित करके उनका प्रवचन श्रवण किया जाता है हर रोज प्रतिक्रमन की आराधना होती है नो डैड, जहां तक मुझे याद है बचपन में आप हमेशा मुझे भक्ती संध्या में लेकर जाते थे और मोशली तो आप मुझे अपने साथ पारसधाम की आफिस में बिठाया करते थे आपने कभी मुझे प्रवचन में तो बिठाया ही नहीं पर आने, प्रतिक्रमन तो परियूशन में करना ही चाहिए येस अंकल, लास्ट डे पर समवंचसरी के दिन तो प्रतिक्रमन आराधना की अरेंजमेंट की है डैड हमेशा लास्ट दिन का ही प्रतिक्रमन करती थे पर आने, इतने पड़े लेके होकर भी तुम्हें इतना भी नहीं पता कि परियूशन में हम ग्रीन वेजिटिबल का त्याग करती है फिर तुमने ये फूट डिस्रिब्यूशन जोन क्यों रखा? मुझसे ये सब कुछ नहीं देखा जा रहा दुरुविल भाई, मुझे घर ले चलो, घर ले चलो भूल हमारी है दुरुविल भाई हमारे बच्चों की नहीं हमारे पापा ने पापा बनकर हमें धर्म के संसार दिये सेवा करनी सिखाई पर हम पापा ना बनकर डैड बन गए और डैड बनकर अमारी परमपराओं को, हमारे संसकारों और धर्म को डैड कर दिया सच कह रहे हो मनन भाई, हमने हमारे बच्चों को higher education दिया आर्ट, sports और self defense करना तो सिखा दिया, पर soul को defense करना नहीं सिखाया हमारे बच्चों की कोई गलती नहीं है, गुनेगार तो हम ही है हम सिर्फ अपने बच्चों के ही गुनेगार नहीं हैं द्रुविल भाई हम गुनेगार हैं प्रभू के और हम गुनेगार हैं जिन शासं के हम गुनेगार है समाज के और हम गुनेगार आने वाली हर उस भीडी के जो हमारे कारण सत्य से, प्रभू के ग्यान से और धर्म के सिध्धानतों से वंचित रह जाएगी हमने कोई सामानिय भूल नहीं की द्रोविल भाई, हमने अपराद किया है, बहुत बड़ा अपराद धर्म से ही दूर कर दिया, कैसी होती थी पर्यूशन पर्व की साधना, आराधना, भैती थी ग्यान की गंगा, वो तब त्याक का महौल, वो भक्ती भावना, पर ना जाने कहां खो गए वो दिन, बीद गए सो बीद गए, कभी लोट करना है और अब हमारे पास समय ही कहां बच्चा है, कि हम आने वाले जनरेशन को धर्म से संसकारित कर सके, जब समय था हमारे पास, तब ऐसी कोई समझ न थी, आज समझ तो है, पर समय हाथ से निकल गया अब तो अंतिम समय नजदीक आ गया, जाने का समय आ गया पर अफसोस, कितना बड़ा दर्द साथ में कर जाना बढ़ेगा